दोस्तों आज इस वीडियो में हम unboxing करेंगे backdrop stand. ये रहा आपका backdrop stand, पूरा पैकेजिंग। अभी तक इसको मैंने खोला नहीं, मैंने सोचा खोलने का पहले इसका एक unboxing और review बना दूं, क्योंकि मेरे जैसा बहुत सारा लोग खरीदने का पहले जानना चाहते हैं कि इसका हाइट कितना है, ये प्रोडक्ट है कैसा। ये प्रोडक्ट आपका फ्लिपकार्ट में भी अवेलेबल है, लेकिन फ्लिपकार्ट में इसका प्राइसेस थोड़ा ज़्यादा है अभी। सो, दस के जी का ये प्रोडक्ट कोरियर में आया हुआ है। अब मैं इसको खोलता हूँ।
सो, इसको मैं अभी खोलता हूँ और हम चेक करेंगे इसका अंदर क्या क्या सामान है, और इसके बाद हम आपको पूरा इंस्टॉलेशन प्रोसेस दिखाएंगे, इसका हाइट दिखाएंगे, इसका लेंथ दिखाएंगे। और ये रहा आपका प्रोडक्ट। इस प्रोडक्ट के साथ एक बैग भी मिल गया हमें, और ये देख सकते हैं इससे आप ग्राउंड में खड़ा भी कर सकते हैं। अभी मैं इसको खोलता हूँ और ये रहा कुछ स्टैंड दिया हुआ है अंदर। सो, यहाँ पे तीन अलग अलग स्टैंड का पैकेजिंग है, आप यहाँ देख सकते हैं। अब एक एक करके ये सारे स्टैंड को मैं खोलूँगा। तो ये रहा आपका स्टैंड। सो ये स्टैंड को आप आ, लंबा भी कर सकते हैं अपने हिसाब से। और ये रहा जो कनेक्टर रॉड है जो बीच में आपको कनेक्ट करना है, और इसको इस तरह से आ, आप खींच के इसको बड़ा कीजिए स्टैंड को। सो ये अलग अलग एंगल में आप स्टैंड को फिट कर सकते हैं। यहाँ पे क्लैम है, इसको खोलने के बाद ही आप इसका आ, लंबाई को बढ़ा सकते हैं। और यहाँ पे तीसरा है, काफ़ी ऊंचा है। आप नीचे से लेके आपका छत तक, जो रूम का अंदर जो ऊपर का जो ढलाई है वहाँ तक पहुँच जाता है। ऐसे है। इसका आपका हाइट जो है वो एट फीट है और चौड़ाई जो है उसका आपका फिफ्टीन फीट है। सो नॉर्मली आदमी आदमी का जो हाइट होता है, इंडियन आदमी का, वो साढ़े पाँच या तो पाँच से लेके सात फीट तक होता है, और इसका हाइट है आपका आठ फीट। तो इसका मतलब ये काफ़ी लंबा है। और अभी इसको आप खींच के स्टैंड को आप फिक्स कर सकते हैं। इसको खींच के आपको ऊपर की तरफ ले आना है और इस तरह से फिक्स करना है। सो ऊपर की तरफ और नहीं जा रहा है, ऊपर लग गया है छत पे, ये देख सकते हैं आप।
सो, ऐसे काफ़ी लंबा है ये और और ऊपर तक जाएगा। यहाँ पे बेंगलोर में जो साउथ इंडिया का जो रूम होता है वो काफ़ी हाइट थोड़ा छोटा होता है। और इस तरह से जो बीच का कनेक्टर है इस तरह से आपको फिट करना है। यहाँ पे स्क्रू लगा हुआ है और ये वाला जो है ये दोनों जो स्टैंड है इसमें फिक्स करने के लिए है। सो, हर हर जगह में आपको क्लैम्प मिलेगा, इससे आप अपने हिसाब से स्टैंड को फिट कर सकते हैं। अगर आपको छोटा चाहिए तो आप कनेक्टर जो तीन दिया हुआ है वो कम करके भी आप इसको फिट कर सकते हैं। और नीचे का चौड़ाई भी आप छोटा कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है। अब मैं ऊपर का जो कनेक्टर है उसको मैं फिक्स करता हूँ। ये एक साइड का जो पूरा वॉल का जो एरिया है ये पूरा कवर अप कर लेता है। प्रोडक्ट ज़बरदस्त है, इसका मेटल भी आप देखेंगे तो बहुत बढ़िया है। और ये है आपका जो बैकड्रॉप पर्दा है, आ, ये आप यहाँ पे फिक्स कर दीजिए और इसके बाद आप आराम से वीडियो शूट कर सकते हैं। सो, इसका हाइट और भी ऊंचा होगा, ये आप देख सकते हैं पूरा ऊपर ऊपर तक इसका हाइट पहुंच गया है। और ये जो पर्दा है ये भी एट इंटू ट्वेल्व फीट का है। सो, इसका भी मैं unboxing किया हूँ। और यहाँ पे आप बीच में रह के आराम से आप वीडियो शूट कर सकते हैं, आपका कोई भी साइड वीडियो में नहीं दिखेगा।